हेलो बच्चों, मैं हूँ Monika Jakhar, lecturer in English. बच्चों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे poem The Road Not Taken by Robert Frost. बच्चों, रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक बहुत ही फेमस अमेरिकन पोएट हैं। इनकी जो पोएम्स होती हैं वो दिखने में बहुत ही सिंपल होती हैं, यानी कि इनके जो पोएम में जो इंसिडेंसेस होते हैं वो बहुत ही सिंपल होते हैं, लेकिन उनका बहुत ही गहरा complex social and philosophical themes होते हैं, यानी कि उसके पीछे जो थॉट प्रोसेस है वो बहुत ही गहरी होती है। तो इसमें ऑर्डिनरी पीपल शो किए जाते हैं, ऑर्डिनरी एवरीडे सिचुएशंस दिखाई जाती हैं इनकी पोएम में, और रूरल लाइफ को भी ये डिपिक्ट करते हैं विद सिंपल इंसिडेंसेस, यानी कि बिल्कुल ही साधारण सी घटनाओं को दर्शाते हुए वह उसके पीछे एक बहुत ही गहरा मतलब होता है रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम्स में। तो आज की जो पोएम हम पढ़ेंगे उसका नाम है The Road Not Taken, यानी कि वह सड़क जो नहीं ली गई, यानी उस सड़क पर जिस पर नहीं चला गया। तो आ, सबसे पहले हम इसका थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूं कि इसमें जो पोएट है वो अपने आप को एज ए ट्रैवलर शो करता है, ट्रैवलर यानी कि यात्री शो करता है। वह जंगल से गुजर रहा है और गुजरते समय जो जिस रोड पे वह चल रहा है वो रोड आगे जाकर दो रोड्स में बढ़ जाती है, वो दो सड़कों में बढ़ जाती है। तो कवि यह फैसला करता है कि उसे किस रोड पे चलना है और किस तरह से आखिर में उसका ये फैसला उसके लिए शंका पैदा करता है कि क्या उसने सही चुनाव किया है। तो इसमें कवि हमें यह संदेश देना चाहता है कि हमें जीवन में बहुत बार बड़े बड़े फैसले करने पड़ते हैं, चॉइसेस करनी पड़ती है, और इन्हीं चॉइसेस और इन्हीं सिलेक्शन की वजह से हमारा जो आगे का जीवन है वो उस पर डिपेंड होता है। तो बच्चों चलिए शुरू करते हैं poem. This well known poem is about making choices, यानी कि यह जो बहुत ही विख्यात प्रख्यात पोएम है ये मेकिंग चॉइसेस के बारे में है, यानी कि हम डिसीजंस क्या लेते हैं, हम क्या चॉइस अपने जीवन में किसको चुनाव क्या हम करते हैं। And the choices that shape us, यानी कि वे चुनाव जो हमें बनाते हैं। शेप अस का मतलब जो हमारा फ्यूचर डिसाइड करते हैं कि हमारा भविष्य आगे क्या होगा, वो किस पर डिपेंड है, हमारे सिलेक्शन पर या हमारे चॉइसेस पर। Robert Frost is an American poet who write simply but insightfully. जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो हैं वो एक अमेरिकन पोएट हैं जो बहुत ही सिंपल इंसिडेंसेस लिखते हैं अपनी पोएम में, लेकिन उसके पीछे गहरा थॉट होता है, गहरा मतलब होता है अबाउट कॉमन ऑर्डिनरी एक्सपीरियंसेस। हालांकि उनके जो पोएम है सरफेस पे वो बहुत ही कॉमन, साधारण और बहुत ही ऑर्डिनरी से अनुभव लिखते हैं। तो चलिए हम वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन करते हैं पोएम की। Stanza first, two roads diverged in a yellow wood, यानी कि दो सड़कें एक येलो वुड में डाइवर्ज होती हैं। डाइवर्ज का मतलब होता है बच्चों सेपरेट होना या डिवाइड होना इन टू डिफरेंट डायरेक्शंस, यानी कि अलग अलग दिशाओं में सेपरेट हो जाना। तो दो सड़कें येलो वुड में सेपरेट होती हैं। येलो वुड, वुड होता है बच्चों जंगल या फॉरेस्ट, और येलो इसको इसलिए कहा गया है क्योंकि ये ऑटम सीज़न है, पतझड़ का मौसम है, और इस सीज़न में ज़्यादातर पत्ते जो हैं वो पीले पड़ जाते हैं, इसलिए जंगल को ही येलो वुड कहा गया है। And sorry I could not travel both, तो लेखक आगे कहता है कि उसे इस बात का दुख है, सॉरी खेद है कि वो दोनों को ट्रैवल नहीं कर सकता, यानी कि एक बार में वह दोनों पर नहीं चल सकता। बट बी वन ट्रैवलर, एक यात्री होने के नाते लॉन्ग I stood यानी कि लॉन्ग मतलब काफ़ी देर तक मैं वहीं खड़ा रहा। And look down one as far as I could और मैं एक रोड की तरफ जितना दूर हो सके उतनी दूर तक मैं उसकी तरफ देखता रहा। To where it bent in the undergrowth और दूर जाकर वो अंडर ग्रोथ में बेंट हो जाती है। बेंट का मतलब होता है मुड़ना और अंडर ग्रोथ का मतलब होता है छोटी छोटी झाड़ियाँ जो सड़क के दोनों साइड उगी होती हैं। तो लेखक कहता है कि जब मैं जंगल से जा रहा था, ऑटम सीज़न था, जब मैं सड़क पर चल रहा था जंगल के बीच में, तो वो सड़क दो में डाइवर्ज हो जाती है, दो सड़कों में बढ़ जाती है। और लेखक कहता है कि क्योंकि मैं दोनों सड़कों पर नहीं चल सकता और एक यात्री होने के नाते मैंने देखा कि मैंने कहाँ तक देखा, उस सड़क को आगे तक जाते हुए देखा जहाँ पर वो मुड़ रही थी, यानी वह अब डिसीजन लेगा कि किस सड़क पर उसको चलना है। आगे बच्चों next stanza, then took the other just as fair, यानी कि उसके बाद में मैंने दूसरी ली। कौन सी रोड ली? अदर, यानी कि सेकंड रोड उसने चुनाव की। एक को उसने फर्स्ट नाम दे दिया है और दूसरी रोड को उसने सेकंड नाम दे दिया है। Then took the other, यानी कि मैंने दूसरी रोड ले ली, जस्ट एज फेयर, फेयर का मतलब उतनी ही अच्छी वो लग रही थी। And having perhaps the better claim, perhaps का मतलब शायद, द बेटर क्लेम यानी कि शायद वो दूसरी रोड और भी अच्छा दावा कर रही थी, बेहतर दावा कर रही थी। यानी कि लेखक अभी भी असमंजस में है, वह वह कहता है कि परहैप्स यानी शायद, शायद वो दूसरी रोड मेरे, दूसरी जो सड़क है, जो रोड है, वो मेरे लिए ज़्यादा अच्छी रहेगी। Because it was grassy and wanted wear, और लेखक इसके पीछे अपना तर्क भी देता है कि दूसरी रोड क्यों अच्छी रहेगी, क्योंकि it was grassy, grassy का मतलब जिस पर ग्रास हो यानी घास उगा हुआ हो, एंड वांटेड वेयर यानी इस पर लोगों ने बहुत ही, बहुत कम लोग चले हुए हों, वेयर का मतलब घिस जाना या पुरानी हो जाना, तो यह कम लोगों के चलने से घिसी भी नहीं थी, मतलब इस पर इतने लोग नहीं चले थे कि इसकी घास खराब हो जाए, इसलिए मुझे लग रहा था कि वो रोड ज़्यादा बेहतर रहेगी। Though as for that the passing there, the passing there बच्चों यहाँ पर उन लोगों के लिए कहा गया है जो वहाँ से गुजरे हों, had worn them really about the same, अगर वहाँ पर उतने लोग चले होते तो उत, उतनी ही वोर्न आउट हो जाती, वो उतनी ही घिसी हुई सड़क जो थी वो उसी तरह हो जाती। तो बच्चों इसमें सेकंड पैराग्राफ में जो लेखक है वह ये कहना चाहता है कि मैंने दूसरी रोड का चुनाव किया क्योंकि वो मुझे उतनी ही अच्छी लग रही थी और शायद बेहतर लग रही थी, उसका दावा मुझे बेहतर नज़र आ रहा था क्योंकि वह ग्रासी थी, यानी कि उस पर बहुत ही कम लोग चले थे। तो बच्चों ये क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है कि कौन सी रोड सेलेक्ट की पोएम ने, which road did the poet select, तो हम कहेंगे कि द सेकंड रोड, जो दूसरी रोड थी वो सेलेक्ट की, और क्योंकि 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 it was less travelled by, उसने ऐसा चुनाव क्यों किया, क्योंकि वह रोड लेस ट्रेवल्ड थी, यानी कि उस पर बहुत ही कम यात्री या बहुत ही कम लोग चले थे, तो लेखक को लगा कि इसका जो दावा है वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आगे third paragraph, and both that morning equally lay in leaves, यानी कि उस सुबह, जिस सुबह कवि वहाँ से गुजर रहा था, उस सुबह दो, उस सुबह दोनों ही जो रोड थी, दोनों ही जो सड़कें थी, इक्वली ले इन लीव्स, यानी कि उन सड़कों पर पत्ते पड़े हुए थे। No step had trodden black, यानी कि अब सड़कों पर पत्ते पड़े हुए थे और जो पत्ते थे वो काले नहीं पड़े थे, यानी कि पत्ते काले कब पड़ते हैं? जब उन पर यात्रियों के या चलने वालों के पैर पड़े हों। तो कवि ये कहना चाहता है कि बहुत ही कम लोग वहाँ से गुजरे थे, ना कि बराबर लोग गुजरे थे। अगर गुजरे होते तो वहाँ के पत्ते काले पड़ जाते, लेकिन वहाँ ऐसा कुछ नहीं था, इसीलिए वहाँ पर पत्ते ऐसे के ऐसे ही पड़े थे। Oh I kept the first for another day. कवि कहता है, अब जैसा कि हमने सेकेंड पैराग्राफ में पढ़ा कि कवि ने दूसरी रोड का चुनाव किया है, तो फर्स्ट वाली उसने किस लिए रख दी? I kept the first for another day. कवि कहता है कि मैंने पहली वाली रोड किसी और दिन के लिए रख दी, यानी कभी और जब मैं यहाँ लौट कर आऊँगा, मुझे चुनाव करना होगा, तो मैं फर्स्ट वाले को चुनाव फिर कभी किसी और दिन कर लूँगा। Yet knowing how way leads on to way, हालाँकि मुझे इस बात का अच्छे से पता है कि how way leads on to way, यानी कि किस तरह से एक रास्ता दूसरे रास्ते की ओर जाता है, यानी कि जब हम एक रास्ते का चुनाव कर लेते हैं तो आखिर में हमें डेस्टिनेशन मिल जाती है, हमारी मंजिल मिल जाती है। I doubted if I should ever come back. बच्चों, इस पैराग्राफ की लास्ट लाइन में कवि अपना संदेह प्रकट करता है, डाउट प्रकट करता है, यानी कि उसे अभी भी शंका हो रही है कि if I should ever come back. उसने चुनाव तो कर लिया है सेकंड रोड का, और फर्स्ट रोड के लिए वो ये कहता है कि मैं किसी और दिन चलूँगा फर्स्ट रोड पर, फिर भी उसके मन में एक संदेह है, एक शंका है कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं कभी वापस लौट कर ही ना आ पाऊँ। यानी कि यह जो पंक्तियाँ हैं, यह हमारे जीवन में जो हमें कभी-कभी फैसले करने पड़ते हैं, बड़े चॉइसेस करनी पड़ती हैं, तो उसके बारे में बताया गया है कि कभी-कभी हम ऐसे फैसले कर लेते हैं, काफ़ी आगे निकल जाते हैं कि हम वापस मुड़ नहीं सकते। उस समय हमारे मन, मन में संदेह होता है कि क्या हमने फैसला सही किया है। तो कवि भी इसी मनोस्थिति से फिलहाल गुजर रहा है। आगे बच्चों, fourth paragraph, I shall be telling this with a sigh, यानी कि यह मैं गहरी सांस लेकर कहूँगा, somewhere ages and ages hence, यानी कि हेंस का मतलब यहाँ पर फ्यूचर से है, यानी कि कभी बाद में खुद सोच रहा हूँ मैं ये बात। Two two roads diverge in a wood, यानी कि दो सड़कें एक जंगल में बंट रही थी, डाइवर्ज हो रही थी। And I took the one less travelled by, यानी कि कभी बाद में शायद मैं ये बात सोचूँगा कि दो सड़कें थी जंगल में और मैंने वो चुनी जिस पर कि लेस ट्रेवल्ड बाय, यानी कि जिस पर कि बहुत ही कम लोग चले थे। And that has made all the difference. कभी बाद में बैठकर मैं ये सोचूँगा कि मैंने ये चुनाव किया था और क्यों किया था, ये सोचकर कि उस पर बहुत ही कम यात्री चले थे और उसी ने सारा फ़र्क ला दिया। That has made all the difference, यानी कि उसी चॉइस ने मेरा जो भविष्य था आगे का, जो मेरा चुनाव था, उसने पूरी मेरी लाइफ बदल दी। यानी ऑल द डिफरेंस का मतलब उस मेरी सिलेक्शन की वजह से, मेरी चॉइस की वजह से, मेरे डिसीजन की, फैसले की वजह से मेरा सारा जो जीवन आगे का फ्यूचर वो डिपेंड करता है। तो बच्चों, मैं समझती हूँ कि आपको ये poem word to word explanation समझ आ गई है इसकी। अब हम इसकी राइम स्कीम भी देख लेते हैं। राइम स्कीम देखने के लिए के लिए हम फर्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड देखेंगे, फिर हम सेकंड लाइन का लास्ट वर्ड देखेंगे, फिर हम थर्ड लाइन का लास्ट वर्ड, यानी कि इसी तरह हर एक पैराग्राफ की हम पांचों लाइन के लास्ट वर्ड्स देखते हैं। फिर हम देखेंगे इसकी राइम स्कीम क्या बनती है।
वुड फर्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड है वुड और थर्ड लाइन का लास्ट वर्ड देखिए आप है स्टूड। तो वुड और स्टूड जो है वो एक दूसरे से राइम कर रहे हैं। इसी तरह जो सेकंड लाइन है बोथ है वो, और फोर्थ लाइन जो है वो उसके लास्ट वर्ड है कुड, और फिफ्थ लाइन का लास्ट वर्ड है ग्रोथ। अब आप देखिए बोथ की जो राइम है वो किससे मिल रही है, इसकी जो ध्वनि है, जो साउंड है वो किससे मिल रही है, ग्रोथ से। ठीक है, तो वुड हो गया फर्स्ट लाइन में, थर्ड लाइन में स्टूड हो गया और फोर्थ लाइन में भी कुड है। तो वुड, स्टूड और कुड, हम वुड को नाम दे देंगे ए, हम बोथ को नाम दे देंगे बी। तो स्टूड को हम क्या नाम देंगे फिर से, ए नाम देंगे। तो ए बी ए, और कुड को हम फिर से क्या नाम देंगे, ए, क्योंकि वुड, कुड और स्टूड तीनों ही मिल रहे हैं आपस में, इनकी राइम मिल रही है। तो हम इसकी राइम स्कीम हो जाएगी ए बी ए ए और बी, यानी कि बोथ और अंडर ग्रोथ एक दूसरे से राइम कर रहे हैं। तो इनको हम सेम बी वाला नाम देंगे तो ये राइम स्कीम हो जाएगी ए बी ए ए बी। तो बच्चों ये इस पैराग्राफ की राइम स्कीम हो गई। इसी तरह अगर हम सेकंड पैराग्राफ देखें, fair, claim, where, there, same, तो देखिए यहाँ पर फेयर और वेयर और देयर ये तीनों मिल रहे हैं आपस में, और क्लेम और सेम ये भी दोनों आपस में मिल रहे हैं। तो इसकी राइम स्कीम भी वही हो जाएगी A B A A B, जैसा कि उसमें हमने फर्स्ट पैराग्राफ में किया था। आगे थर्ड पैराग्राफ भी देख लेते हैं, lay black day way back. तो ब्लैक और ब्लैक यानी सेकंड लाइन का ब्लैक और फिफ्थ लाइन का बैक जो है वो आपस में राइम कर रहा है। इसी तरह से फर्स्ट लाइन का ले, थर्ड लाइन का डे और फोर्थ लाइन का वे आपस में राइम कर रहे हैं। तो इसकी राइम स्कीम भी वही हो जाएगी A B A A B. तो बच्चों इसी तरह से फोर्थ पैराग्राफ भी है, साई, उसके बाद में थर्ड थर्ड लाइन में आए है, उसके बाद बाय है और लास्ट में हेंस और डिफरेंस। तो इसका भी राइम स्कीम, बच्चों किसी भी पोएम की rhyme scheme all through the poem same ही होती है। तो इस पूरी पोएम में यही राइम स्कीम चलेगी, A B A A B, A B A A B. तो मुझे आशा है कि आपको अच्छे से पोएम समझ आ गई, इसकी राइम स्कीम भी समझ आ गई है। तो बच्चों इसकी अगली वाली वीडियो में हम इस पोएम के क्वेश्चन आंसर करेंगे। मुझे आशा है कि आपको ये पोएम अच्छे से समझ आ गई है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आप बेल आइकन भी दबाइए ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आता है तो आपको पता चल जाए। अगर आपके कोई डाउट्स या कमेंट्स हैं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर लिखिए। Thank you.